सो हेलो फ्रेंड्स इस लेक्चर में हम बात करेंगे केंद्र एवं राज्य सरकार की उधार लेने की शक्तियाँ क्या हैं। मतलब हम कितना उधार ले सकते हैं? हम मतलब कि सरकार, हमारी राज्य सरकार जो है, वो कितना उधार किसी से ले सकती है, इसका हम डिस्कस करेंगे। Borrowing powers of centre and state governments सुर्खियों में पहली बात तो ये क्यों है? क्यों ये है? हाल ही में केंद्र सरकार ने वर्ष 2020-21 में राज्यों की उधार सीमा को सकल राज्य घरेलू उत्पाद gross state domestic product GSDP के तीन परसेंट से बढ़ाकर पाँच परसेंट किया है, कर दिया। मतलब किसी स्टेट का अगर ग्रॉस डेवलपमेंट जो हमारा ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, वो अगर सौ है तो उसका हम पाँच परसेंट उधारी ले सकते हैं। इतनी उधारी हम कहीं से ले सकते हैं। केंद्र सरकार ने दो हज़ार इक्कीस में राज्यों की उधार सीमा में को सकल राज्य घरेलू उत्पाद gross state domestic product GSDP जो उसे तीन परसेंट से बढ़ाकर पाँच परसेंट कर दिया। ये आ सकता है हमारा। केंद्र और राज्य सरकार की उधार लेने की शक्तियों की अगर हम तुलना करते हैं तो उसमें क्या देखते हैं? सबसे पहले तो संवैधानिक प्रावधान, जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, वो क्या है? तो केंद्र के लिए, सेंटर के लिए अनुच्छेद दो सौ बानवे के तहत केंद्र सरकार के पास संसद द्वारा निर्धारित सीमा के अधीन, संसद द्वारा निर्धारित सीमा के अधीन उधार लेने की अप्रतिबंधित शक्ति है। अप्रतिबंधित शक्ति मतलब कोई प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है इस पे, वो उधार ले सकती है। लेकिन एक निर्धारित सीमा है जो कि संसद हमारी पार्लियामेंट डिसाइड करेगी और ये अनुच्छेद दो सौ बानवे में है। लेकिन राज्य में अनुच्छेद दो सौ तिरानवे, जस्ट इसका अगला अनुच्छेद दो सौ तिरानवे मतलब आर्टिकल दो सौ बानवे जो है हमारा, ये केंद्र को उधार लेने के लिए प्रावधानित करता है और दो सौ तिरानवे राज्य को उधार देने के लिए या किसी से लेने के लिए। राज्य विधानमंडल को विधि द्वारा इसे समय समय पर नियत करने की शक्ति है। तो राज्य विधानमंडल इसे समय समय पर नियत कर सकता है कि हमें कितना उधार लेना है। राज्य क्षेत्रीय प्रादेशिक प्रतिबंध, राज्य क्षेत्रीय टेरिटोरियल रिस्ट्रिक्शंस क्या है? कोई प्रतिबंध नहीं। केंद्र सरकार घरेलू स्रोतों से या विदेश, विदेशों से उधार ले सकती है। घरेलू स्रोतों से मतलब किसी टाटा, अंबानी, बिरला, किसी औद्योगिक घराने से लोन ले सकती है या बैंकों से, आरबीआई से लोन ले सकती है या विदेशों से एफडीआई जिसे कहते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से उधार ले सकती है या जापान से, अमेरिका से, किसी से भी लोन अगर वो लेना चाहे या हमारे यूनाइटेड नेशन से या कोई फंड चल रहा हो तो उससे उधार ले सकती है। राज्य सरकारें केवल घरेलू स्रोतों से उधार ले सकती हैं। ये कहीं आप फॉरेन में नहीं जाएँगी, ये एफडीआई लाएँगी लेकिन ये डायरेक्ट फॉरेन में नहीं जाएँगी, ठीक है। लेकिन केंद्र पे इसका कोई प्रतिबंध नहीं है। अन्य प्रतिबंध क्या है? अन्य प्रतिबंध इस पे कोई लागू नहीं है, जबकि राज्य सरकारों पे है। राज्य सरकारें राज्य की संचित निधि की प्रतिभूति सिक्योरिटी पर ऋण ले सकती हैं। मतलब जो बैंकों में वो संचित निधि की प्रतिभूति सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा करती, उस पर ऋण लेती हैं। यदि केंद्र से पूर्व में लिए गए ऋण की कोई भी बकाया राशि हो तो अन्य ऋण प्राप्त नहीं किया जा सकता है। मतलब अगर पहले से उन्होंने कोई ऋण लिया, उसकी बकाया राशि वो पेमेंट दोबारा नहीं किया तो आगे ऋण नहीं ले सकते। तो ये जो है दो अन्य नए प्रतिबंध, ये राज्य सरकारों पे हैं, केंद्र सरकारों पे ऐसा कुछ नहीं है। अन्य संबंधित तथ्य इसमें और फैक्ट क्या है? तो संचित और समेकित ऋण शोधन निधि, कंसोलिडेटेड सिंकिंग फंड जिसे कहते हैं हम, संचित और समेकित ऋण शोधन निधि। मतलब अगर कोई हमने ऋण ले लिया तो उसकी शोधन निधि भी है। तो हाल ही में लॉकडाउन के कारण राजस्व स्रोतों के शिथिल पड़ जाने के कारण, राजस्व स्रोतों मतलब कि हमारा जो भंडार है वो शिथिल पड़ गया है, ना हमारा जीएसटी कलेक्शन अच्छा हो रहा है, ना हम जीएसडीपी अपनी बढ़ा पा रहे हैं, तो ये सब शिथिल हो गया। राज्यों ने मांग की है कि केंद्र सीएसएफ, मतलब ये जो कंसोलिडेटेड सिंकिंग फंड है हमारा, हमारा जो सिंक हो रहा है फंड, में जमा राशि का उपयोग करने से संबंधित मानदंडों में छूट प्रदान करें, मतलब हमें कुछ ऋण दें। राज्यों को उनके बाजार ऋणों से मुक्ति के लिए आरबीआई ने, राज्यों को उनके बाजार ऋणों से मुक्ति के लिए आरबीआई ने उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार में समेकित ऋण शोधन निधि का गठन किया था। मतलब अगर बाजार से ऋण ले लिया है और उसकी शुद्धि करनी है तो आरबीआई ने 1999 और 2000 में, मतलब इस सन में, समेकित ऋण शोधन निधि सीएसएफ, जिसे कंसोलिडेटेड सिंकिंग फंड कहते हैं, का गठन किया था। सीएसएफ एक आरक्षित निधि है, ये रिजर्व एक फंड है, मतलब इसको एक अलग तरीके से रखा गया, अगर कुछ गड़बड़ होता है तो हम इसे दे देंगे, इसको प्रयोग करेंगे। इसे राज्यों द्वारा उनके ऋण दायित्वों के परिशोधन में, ऋण मुक्ति में, मतलब ऋण दायित्व जो है, मतलब किसी से ऋण ले लिया इन्होंने, अब दे नहीं पा रहे, तो उसके शोधन में, परिशोधन में इसको यूज किया जाता है। किसको? सीएसएफ को के लिए सृजित किया गया है। राज्य सरकारें अपने देनदारियों के भुगतान के लिए सीएसएफ का भारतीय रिजर्व बैंक के पास बफर के रूप में बनाए रखती है, मतलब वो पहले से दे देती है आरबीआई को, ताकि अगर हम किसी को उधारी नहीं दे पाएंगे तो आप ये बचत खाते में से हमें दे दीजिएगा। सीएसएफ योजना के तहत राज्य सरकार अपनी भविष्य की देनदारियों के पुनर्भुगतान के लिए बफर सृजित करने हेतु सीएसएफ में अपनी वार्षिक बकाया देनदारियों के एक से तीन परसेंट का योगदान कर सकती हैं। मतलब जो भी वार्षिक बकाया देनदारियां हैं उनके एक से तीन परसेंट आप सीएसएफ में जमा करिए। प्रारंभ में 11 राज्यों ने ऋण शोधन निधियों को सृजित किया, 11 राज्यों ने सीएसएफ को सृजित किया। बाद में बारहवें वित्त आयोग वर्ष 2005-10 ने अनुशंसित किया कि सभी राज्यों के पास सभी ऋणों के परिशोधन हेतु ऋण शोधन निधि होनी चाहिए। तो हमारा जो ट्वेल्थ फाइनेंस कमीशन था उसने क्या कहा, फाइनेंस कमीशन ने क्या कहा कि सभी राज्यों के पास होना चाहिए, 11 राज्यों के पास नहीं, सभी के पास होना चाहिए शोधन निधि, कंसोलिडेटेड सिंकिंग फंड सीएसएफ सबके पास होना चाहिए। ऐसे ऋणों में बैंकों से प्राप्त ऋण, राष्ट्रीय लघु बचत निधि, national small saving funds NSSF से संबंधित देयताएं आदि शामिल हैं। यह निधि राज्यों को संचित निधि से बाहर लोक लेखा पब्लिक अकाउंट में प्रतिबंधित प्रबंधित की जाती है।
यह निधि राज्यों की संचित निधि से बाहर मतलब ये जो निधि है, ये जो सीएसएफ है हमारी कंसोलिडेटेड सिंकिंग फंड है, इसे राज्यों की संचित निधि से बाहर लोक लेखा पब्लिक अकाउंट में प्रबंधित किया जाता है ये। और इसका उपयोग ऋणों के मोचन को छोड़कर किसी अन्य उद्देश्य के लिए नहीं किया मतलब अगर किसी को ऋण लिया है, उसका नहीं भुगतान हो पा रहा है तो उसको मोचन में ही किया जाएगा और किसी काम के लिए सीएसएफ का यूज़ नहीं होगा। इस प्रकार यह बेहतर राजकोषीय प्रशासन को सुनिश्चित करती है। बेहतर राजकोषीय प्रशासन मतलब जो हमारा राजकोष है, जो हमारा फंड है, संचित निधि है, उसका प्रशासन अच्छी तरीके से हो, हो इसलिए कंसोलिडेटेड सिंकिंग फंड का उपयोग किया जाता है, बनाया गया है। कब बनाया गया है ये कंसोलिडेटेड सिंकिंग फंड? एक बार फिर से देख लीजिए, आरबीआई ने वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार में बनाया और ये समेकित ऋण शोधन निधि है, ठीक है। और फिर इसके बाद क्या कहा गया कि एक से तीन परसेंट का योगदान कर सकते हैं। फिर क्या हुआ, ग्यारह राज्यों ने बनाया, लेकिन बारहवें वित्त आयोग में दो हजार पाँच में सब कहा सबके पास होना चाहिए भैया, तो ये हमने पढ़ा। अब उसके बाद हम अगला टॉपिक एक देखते हैं, अनुच्छेद 370, आर्टिकल 370 हटा था, उसके बारे में क्यों सुर्खियों में है। पिछले वर्ष अगस्त माह में अनुच्छेद 370 और 35 के उत्साधन, मतलब ये हटाया गया, रिमूव किया गया था। जम्मू कश्मीर के प्रशासनिक पुनर्गठन का एक वर्ष पूर्ण हो गया है। पृष्ठभूमि बैकग्राउंड क्या है, वर्ष 1948 में भारत सरकार ने पाकिस्तान के आक्रमण के विरुद्ध कश्मीर को सुरक्षा प्रदान करने के लिए कश्मीर के शासक के साथ विलय संधि पर हस्ताक्षर किए थे। ठीक है, कश्मीर को सुरक्षा प्रदान करने के लिए कश्मीर के शासक के साथ विलय संधि पर हस्तांतरण किए थे, जिसे क्या कहते हैं वो मेमोरेंडम फॉर्म कुछ कहते हैं उसे, ठीक है। उसके बाद विलय संधि पर हस्ताक्षर करने के उपरांत संविधान के भाग, इसे क्या पढ़ेंगे, 21 10 10 1, मतलब 21 भाग 21 में अनुच्छेद 370 के अंतर्विष्ट किया गया था। भाग 21 में, पार्ट 21 में इसे अंतर्विष्ट किया गया है। इस अनुच्छेद को अस्थायी संक्रमण, संक्रमणकालीन और विशेष प्रावधान घोषित किया गया था। क्या घोषित किया गया था? अस्थायी है, टेम्परेरी है, संक्रमणकालीन है, विशेष प्रावधान घोषित किया गया था, जो जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा, स्पेशल दर्जा देता था, नहीं, देने का प्रावधान करता था। ठीक है, इस अनुच्छेद के अनुसार केंद्र सरकार केंद्र को रक्षा, विदेश मामलों, वित्त और संचार को छोड़कर अन्य कानून के लिए राज्य सरकार की सहमति की आवश्यकता होती थी। मतलब रक्षा तो केंद्र सरकार करेगी, फॉरेन मामले भी यही संभालेगी और वित्त और संचार भी यही संभालेगी, लेकिन राज्य सरकार और सबकी सहमति के बिना काम नहीं कर सकती केंद्र सरकार यहाँ पर। ठीक है, साथ ही राज्य के निवासी अन्य भारतीय नागरिक की तुलना में नागरिकता, नागरिकता, संपत्ति के स्वामित्व, पृथक दंड संहिता और मूल अधिकारों से संबंधित कानून के एक पृथक समूह के अधीन शासित होंगे। मतलब इनके लिए एक अलग कानून था।
अगस्त 2019 में भारत के राष्ट्रपति द्वारा संविधान जम्मू कश्मीर में लागू आदेश 2019 को प्रख्यापित किया गया, मतलब अलग कर दिया गया, जिसमें यह बंद किया गया कि भारतीय संविधान के प्रावधान जम्मू कश्मीर में लागू होंगे। मतलब कि आपका कोई अलग संविधान नहीं होगा, कोई अलग झंडा नहीं होगा, कोई अलग दंड संहिता नहीं होगी, जो भी पूरे भारत में लागू होगा वो वहां लागू होगा। अगस्त 2019 में ऐसा जो है राष्ट्रपति ने कर दिया गया। इसका प्रभावी अर्थ यह था कि जम्मू कश्मीर के लिए पृथक संविधान का आधार निर्मित करने वाले सभी प्रावधान समा, समाप्त हो जाएंगे। मतलब कि क्या है, पृथक संविधान का आधार जो है समाप्त हो जाएगा। इसके साथ ही अनुच्छेद 35 से स्वतः ही समाप्त हो गया। साथ ही संसद द्वारा कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 पारित कर दिया गया, मतलब रीऑर्गेनाइजेशन बिल पास किया गया। रीऑर्गेनाइजेशन बिल जो है 2019 पास किया गया था, जिसके माध्यम से जम्मू कश्मीर को दो संघ राज्य क्षेत्रों यूटी यूनियन टेरिटरीज में पुनर्गठित कर दिया गया। विधानसभा के साथ जम्मू कश्मीर संघ राज्य क्षेत्र, मतलब यहाँ पे विधानसभा होगी और विधानसभा रहित यहाँ पे विधानसभा भी नहीं होगी। विधान परिषद तो छोड़िए, यहाँ पे विधानसभा भी नहीं होगी, लद्दाख संघ राज्य क्षेत्र। ठीक है, अच्छा फिर से हम देखते हैं ऊपर देखिए, अनुच्छेद 370 और 335 ए, ये बहुत ही प्रचलन में था, लोग कह रहे थे ये हट नहीं पाएगा, लेकिन जब ये हट गया तो मजा ही आ गया। तो देखिए अनुच्छेद 370 में जम्मू कश्मीर राज्य के संबंध में अस्थायी प्रावधान किए गए थे। यह अनुच्छेद जम्मू कश्मीर राज्य के लिए स्वयं के पृथक संविधान, मतलब अलग ही संविधान बना लो, रहोगे भारत में और अलग संविधान चाहिए, द्वारा शासित होने रक्षा, वित्त, विदेश मामले और संचार को छोड़कर विशेष शक्ति प्रदान करता था। अनुच्छेद 370 के अनुसार रक्षा, विदेश मामले, वित्त, संचार को छोड़कर सभी विधियों को लागू करने के लिए संसद को राज्य सरकार की सहमति आवश्यक होती थी। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 से व्युत्पन्न 35 ए ने जम्मू कश्मीर विधानसभा के राज्य के स्थायी निवासियों, उनके विशिष्ट अधिकारों को विशेषाधिकारों को परिभाषित करने की शक्तियां दी थी, मतलब एक स्पेशल राइट दिया गया था। इस कदम के निहितार्थ जम्मू कश्मीर में अब भारतीय संविधान पूर्ण रूप से लागू हो गया है। ये जो कदम उठाया गया तो क्या हुआ, पूरा जो भारत में संविधान लागू होता था, आईपीसी लागू होती थी, वो वहां भी लागू हो रही। जम्मू कश्मीर का कोई पृथक ध्वज नहीं है, कोई अलग झंडा वंडा नहीं है। जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल पूर्ववर्ती छह वर्षों की बजाय पांच वर्षों के लिए हो गया है। रणवीर दंड संहिता, जम्मू कश्मीर की पृथक दंड संहिता भारतीय दंड संहिता द्वारा प्रतिस्थापित हो जाएगी, मतलब ये रणवीर नहीं चलेगा, अब चलेगा आईपीसी, इंडियन पीनल कोड। अब अनुच्छेद तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ छप्पन, जिसके अंतर्गत किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है, जम्मू कश्मीर और संघ राज्य क्षेत्र पर भी लागू होगा। अब वहां भी प्रेसिडेंट रूल लग सकता है। जो प्रेसिडेंट रूल है जिसको तीन सौ छप्पन के थ्रू लगाया जाता है, वो वहां पे लग सकता है। स्कूल कॉलेज में प्रवेश, राज्य सरकार की नौकरियों में केंद्रीय कोटा कानून, आरक्षण संबंधी कानून लागू होंगे, वहां का अपना नहीं होगा। अब केंद्र सेंटर के कानून लागू होंगे। अन्य राज्यों के लोग जम्मू कश्मीर में संपत्ति निवासी संबंधी अधिकार प्राप्त करने में सक्षम हो सकेंगे। यहाँ आप सूचना का अधिकार आरटी राइट, आरटी नहीं जिसे कहते हैं राइट टू इंफॉर्मेशन आरटीआई लागू हो जाएगा। जम्मू कश्मीर संविधान के कुछ प्रावधान जिसके तहत राज्य के बाहर किसी व्यक्ति से विवाह करने वाले स्थानीय महिलाओं को राज्य जम्मू कश्मीर में संपत्ति के अधिकार से वंचित कर दिया जाएगा, अमान्य हो सकते हैं। मतलब कि पैंतीस से हट गया है तो अगर वहाँ की महिलाएँ यहाँ उत्तर प्रदेश में किसी से विवाह करती हैं तो वो लड़का भी जम्मू कश्मीर में रह के मज़े से ससुराल में गदर काट सकता है। How did it happen? President order U A तीन सौ सत्तर ए टू अमेंड आर्टिकल तीन सौ सड़सठ। सबसे पहले तो प्रेसिडेंटियल प्रेसिडेंशियल ऑर्डर आया तीन सौ सत्तर वन के नाम से टू अमेंड तीन सौ सड़सठ को अमेंड किया गया। This allowed the expression this allowed the expression ये अलाउड किया गया expression constituent assembly of the state UA 373 to mean legislative assembly of state. Constituent Assembly of the state UA 360 to mean legislative assembly of the state. जो कॉन्स्टिट्यूट असेंबली होगी उसे ही माना जाएगा। In effect 370 one amend 367 to amend 370 तीन। देखो 370 ने अमेंड किया तीन सौ सड़सठ, किसको अमेंड करने के लिए तीन सौ सत्तर तीन को। This allowed repeal, this allowed repeal of article 370, ठीक है। मतलब उस अनुच्छेद ने ही अपने आप को हटाने के लिए ही उसमें प्रावधान था, तो इस तरीके से उसको हटा दिया गया। अब देखिए संबंधित घटनाक्रम क्या है। जम्मू और कश्मीर पंचायती राज अधिनियम, जम्मू कश्मीर और पंचायती राज अधिनियम, तो ये एक नया अधिनियम लगा। संबंधित घटनाक्रम अभी क्या है, जम्मू कश्मीर पंचायती राज अधिनियम जो है ये 1989 में जो लाया गया था, उन्नीस सौ नब्बे से पहले, हमारे पैदा होने के तीन साल पहले, ठीक है। उसमें क्या है, गृह मंत्रालय ने, गृह मंत्रालय जम्मू कश्मीर में नई शासन इकाई के रूप में जिला विकास परिषद और डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल्स डीडीसीज की स्थापना के को सुविधाजनक बनाने, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के प्रावधानों को शामिल करने, तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन में पंचायत का विकास होना चाहिए में संशोधन किया है। नवीन संरचना अर्थात जिला विकास परिषदों के बारे में जानिए वहां पे, तो ये परिषदें जिला योजना विकास बोर्डों में।